तो दोस्तो Firebolt ने अपनी Android Smart Watch के सारे features reveal कर दी है क्या इसका price रहने वाला है कभी smart watch launch होने वाली है सारी चीज़ा इन्होंने reveal कर दी है अपने website के ओपर इसी के साथ साथ इसका launch date and price भी reveal हो चुका है जिसका नाम है Firebolt Dream और ये smart watch 10th of January को 6000 रुपीज के अंदर launch होने वाली है और काफी सारे features है इसके बारे में discuss करेंगे इस वीडियो में तो end तक आप लोग बने रहना पर उससे पहले आप से request करना चाहूँगा चैनल के उपर नहीं हो तो फटावाट subscribe करो वीडियो अच्छे लगे इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना सबसे पहले बात करते हैं watch के look and design के बारे में तो यहां पर आप लोग को proper metallic frame प्रोवाइड किया गया है same to same वैसा ही design देखने को मिलता है जैसा के firebolt वाग में देखने को मिला था side में working crown प्रोवाइड किया गया इसके अलावा 44 mm का silicon strap देखने को मिल जाएगा बाकी watch के left side में sim slot प्रोवाइड किया गया जहां पर आप लोग physical sim insert कर सकते हो nano sim का support प्रोवाइड किया गया इसी के साथ साथ wifi का support देखने को मिल जाएगा बात करने इसके display की तो यहां पर 2.02 इंच की TFT display देखने को मिल जाएगी 600 nits की peak brightness है 320 x 380 का pixel भी provide किया गया है जिसके वाइसे display quality और भी जादा enhance हो जाती है इसके अलावा इसके other features की बात करें तो आप देखो android smart watch है तो यहां पर आप लोग को play store का support मिल जाएगा यहां पर आप लोग 1000 प्लस application को install कर सकते हो जैसे के YouTube, WhatsApp, Instagram बाकी और भी बहुत सारे useful application जिसको आप लोग यहां पर install कर सकते हो और उसको अपने इस watch के अंदर use भी कर पा होगे मतलब phone को replace कर देने वाली smart watch निकालिए firebolt वालों ने जी हां आप लोग इसी smart watch में WhatsApp, chat वगर भी कर सकते हो मतलब reply करने का भी option प्रोवाइट किया गया है voice command के थरू भी आप लोग इसको use कर सकते हो इसके अलावा यहां पर आप लोग YouTube, Shots या पर Instagram, Reels भी चकाउट कर सकते हो मतलब काफी सारे यहां पर आपको Android वाले features को देखने को मिलते हैं इसी के साथ-साथ यहां पर आपको GPS का support भी प्रोवाइट किया गया है जहां पर आप लोग navigation वगर चेकाउट कर सकते हो मतलब Google Map वगर यहां पर use कर पाओगे इसी smart watch में 2GB RAM, Solar GB Storage प्रोवाइट किया गया है जहां पर आप लोग 1000 प्लस application को install कर सकते हो गाने वगर भी store कर सकते हो और उसको आप लोग अपने TWA से connect करके use कर पाओगे इसके अलावा other features की बात करें जैसे Mintra, Amazon, Flipkart भी यहां पर आप लोग यूज कर पाओगे और इसी के साथ साथ आप लोग smart watch के अंदर game वगरा खेल सकते हो जैसे के Subwisarfer, Temple Run, बागी BGM वगरा खेल सकते हैं फिर नहीं वो मैं आप लोग को watch को use करने के बाद बता पाऊँगा और सिर्फ इतना ही नहीं इसे smart watch में आप लोग AI के भी कुछ tools यूज कर सकते हो जैसे के Chat GTP का support देखने को मिल जाएगा इसको भी यहां पर आप लोग यूज कर पाऊगे बागी बात करें सके battery backup के बारे में तो यहां पर आप लोग को 800 mAh की battery provide की गई है अगर आप लोग इसको normally यूज करते हो तो यहां पर company claim कर रहे है 36 hours का battery backup बागी medium यूज पर 24 hour का battery backup देखने को मिलता है और अगर आप लोग इसे smart watch को heavy यूज करते हो तो यहां पर आपको 16 hours का battery backup देखने को मिलने वाला है तो guys यही थे इसके features and specifications जो मैंने आप लोग को detail में बता दिया है और यह smart watch 12 अलग-अलग variant के साथ आती है मतलब आपको सब में अलग-अलग strap option देखने को मिलेंगे different different colors है तो आप लोग अपने choice के according इस smart watch को check out कर सकते हो अगर आप लोग luxury लेना चाहते हो तो वो भी यहाँ पर available है Silicon strap है, इसके लाब leather strap है मतलब सारे ही option आपको provide करती है company आपे बांकि यह smart watch under 6000 10th of January को launch होने वाली है अगर आप लोग इस smart watch की unboxing video सबसे पहले देखना चाहते हो तो इस channel को subscribe कर लो, वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को like ज़रूर कर देना मैं मुलता आप लोग से next video में तब तक के लिए, bye